मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग करना खाट पकडना बीमार होना दो दिन लगातार कडी धूप में काम करने पर राम ने खाट पकडली करवटे बदलना बेचैन रहना काम न मिलने से चिंतित रमेश रात भर करवटे बदलता रहा कमर कसना तुरुड संकल्प करना अच्छी खेती कर सोने जैसी फसल उगाने के लिए किसानों ने कमर कस ली तारीफ के पुल बांधना प्रशंसा करना निस्वार्थ भाव से काम करने के गुणों की तारीफों के पुल बांधना स्वाभाविक है आँखें खुली की खुली रह जाना, चकित रह जाना, कडाके की थंड में पीड़ित गाउवालों की सेवा करते, सैनिकों को देख हमारी आँखें खुली की खुली रह गई कूण पसीना एक करना, कडी महनत करना अपना कूण पसीना एक करके किसान जब खेतों में फसल उगाता है, तब ही हमारी थालियों में खाना आता है हतियार डालना, आत्म समर्पन करना चारों तरफ से घिर जाने पर चोरों ने हतियार डाल दिये सिर आँखों पर रखना, स्विकार करना समराट के आदेश को प्रजाने सिर आँखों पर रखा मात देना, पराजित करना अपनी सूजभूज से सेनापती ने दुश्मन को मात दे दी, मुह लटकाना, उदास होना, राम ने मुह लटकाया है क्योंकि कई दिनों से उसके माता-पिता की कोई खबर नहीं आई है आँच न आने देना, जरा भी कश्ट न होने देना, माता-पिता का आशीरवाद हो तो हम पर कभी कोई आँच नहीं आएगी मेरे भाईयों ने खूब तकलीफे झेली पर मुझ पर कभी कोई आँच न आने दी लोहा मानना, महत्व या श्रेष्टता स्विकार करना मेरे नाना जी ने गाउं की भलाई और प्रगती के लिए जो कार्य किये हैं उस वजह से लोग आज भी उनका लोहा मानते हैं मेरी इस योजना की वजह से गरीब जनता को जो सहायता मिली है उस कारण लोग मेरा लोहा मानते हैं घमंड चूर करना, अहंकार नश्ट करना राजा ने मंतरी की सलाह न मानकर ज्यानी किसान की बात मानकर लगान माफी का आदेश सुनाया इस से मंतरी का घमंड चूर हो गया अपने पैसे का रोब दिखलाती महिला ने जब साधारन बालिका को पाटशाला में अधिक मान सम्मान मिलते देखा तो उसका घमंड चूर हो गया रंगे हाथ पकड़ना, अपरात करते हुए प्रत्यक्ष पकड़ना शाम को माने जब शरारत करते रंगे हाथ पकड़ा तब शाम का चहरा शरम से लाल हो गया दरोगा के द्वारा रंगे हाथों पकड़े जाने पर राम ने अपना गुनाह स्विकार कर लिया हामी भरना, स्विकार करना सेर पर जाने के लिए पिताजी ने हामी भरते ही हम सब तयारियों में व्यस्थ हो गए दादाजी अकसर पिताजी की हर योजना और निर्नय की हामी भरते हैं अपने पैरों पर कुलहाडी मारना, खुद अपना नुकसान कराना अपने बड़ों की बातों और सलाहों को अनसुना करके हम अपने पैरों पर खुद ही कुलहाडी मारते हैं दादा जी कहते हैं वक्त के साथ नहीं बदलोगे तो खुद अपने पैरों पर कुलहाडी मार लोगे घोडे बेच कर सोना निश्चिंत होकर सोना आखरी पेपर हो जाने पर भरत घर आकर घोडे बेच कर सो गया हमारे पाटशाला का चप्रासी अकसर भरी दो पहर में घोडे बेच कर सो जाता है नीचा दिखाना अपमानित करना राधा ने शाम से कहा किसी भी व्यक्ति को उसकी आर्थिक परिस्तिती की वजह से नीचा दिखाना यह शिक्षित व्यक्तियों का को शोभा नहीं देता देवरानी को नीचा दिखाती है आवाक खड़ा रहना अचमभित हो जाना अचानक सामने लोमडी को देख कर किसान आवाक खड़ा रह गया छोटे बच्चों की मासूम बाते सुनकर हम अक्सर आवाक खड़े रह जाते हैं आपे से बाहर होना, बहुत क्रोधित होना, शाम को इतनी सफाई से जूट बोलता देख, उसके पिता आपे से बाहर हो गए पाठशाला में बड़े बच्चों ने छोटे छात्रों को सताया और उनकी पिताई की यह बात सुनकर प्राचार्य आपे से बाहर हो गए काफुर होना, गायब होना, राम बुढ़े आदमी के सारे पैसे लेकर काफुर हो गया, शाम पता नहीं क्यों कल राद से ही काफुर है तिलमिला जाना, गुस्सा होना, रसोई में खाने के लिए कुछ नहीं था, यह देख कर राधा तिलमिला उठी तिलमिला जाए भी